Hello everyone, today we will read MULK RAJ ANAND. तो आज से हमने पढ़ना शुरू किया MULK RAJ ANAND को और इनकी लाइफ एंड वर्क के सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को पढ़ेंगे। तो ये है आज इन पर फर्स्ट वीडियो। इसके बाद सेकंड थर्ड जितने भी वीडियोज़ में कंप्लीट हो पाएंगे MULK RAJ ANAND उतने में हम कंप्लीट करेंगे। इसके पहले मैं चौसर, हेरोल्ड पिंटर और के राजा राव उन पर पढ़ चुके हैं। तो अगर वो वीडियोज़ नहीं वॉच किए हैं तो लास्ट में उनका लिंक मिल जाएगा, आप वॉच कर सकते हैं। तो अब हमने अपने GIC लेक्चरर के सिलेबस में से MULK RAJ ANAND को मैंने पिक किया है। तो चलिए now let's start the video. तो MULK RAJ ANAND का जन्म हुआ था born in twenty twelve December nineteen hundred five, twelve December nineteen hundred five में इनका जन्म हुआ था पेशावर में, और पेशावर अब पाकिस्तान में पड़ता है। नेक्स्ट है father's name is Lalchand. Father name, इनके फादर का नाम लालचंद था और mother's name is Ishwar Kaur. Ishwar Kaur इनकी मदर का नेम था। बॉर्न इन क्षत्रिय फैमिली, तो इनका जन्म एक क्षत्रिय फैमिली में हुआ था। MULK RAJ ANAND के जो फादर थे उनकी क्या जॉब थी, तो father was head clerk in British Indian Army. तो हेड क्लर्क थे ब्रिटिश इंडियन आर्मी में, क्योंकि उस समय हमारे देश पर ब्रिटिशर्स का शासन था, अंग्रेजों का शासन था। नेक्स्ट है MULK RAJ ANAND died in 28 September 204 Pune, Maharashtra, India. तो MULK RAJ ANAND की जो डेथ हुई थी वो पुणे महाराष्ट्र में हुई थी और 28 सितंबर 2004 को हुई थी। तो ये डेट के साथ में याद रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि क्वेश्चन सब ईयर से ना होकर के डेट को साथ में लेकर के पूछे जा रहे हैं। बर्थ और जो उनका डेथ है, सभी चीज़ों को डेट के साथ में याद रखना है। तो कुछ इनके जो नोटेबल अवार्ड्स थे, तो इंटरनेशनल पीस प्राइज़ इनको मिला 1953 में, पद्म भूषण इन 1967 और साहित्य अकादमी अवार्ड 1971 में मिला था। तीनों ही चीज़ें एकदम मैंने इसीलिए सीरियल से लिखी हैं ताकि याद करने में इजी रहे। तो इंटरनेशनल पीस प्राइज़, अंतर्राष्ट्रीय शांति पुरस्कार जो इनको मिला वो 1953 में मिला। इसके बाद 14 साल के बाद इनको पद्म भूषण मिला 1967 में और 4 साल बाद ही साहित्य अकादमी अवार्ड 1971 में मिल गया। नेक्स्ट है इनकी जो डेथ हुई थी, died of pneumonia in Jehangir hospital Pune. हमने अभी ऊपर पढ़ा है कि MULK RAJ ANAND की डेथ 28 सितंबर 2004 को पुणे महाराष्ट्र इंडिया में हुई थी। किससे हुई थी? तो निमोनिया के कारण इनकी डेथ हुई थी। अब इनकी जो एजुकेशन थी, सबसे पहले इन्होंने खालसा कॉलेज में पढ़ाई की। इसके बाद यूनिवर्सिटी कॉलेज लंदन ये गए थे, एक स्कॉलरशिप के थ्रू इनको यूनिवर्सिटी कॉलेज लंदन में पढ़ाई करने का मौका मिला था। और ये स्कॉलरशिप इनको पंजाब यूनिवर्सिटी के द्वारा दी गई थी, क्योंकि खालसा कॉलेज में पढ़ने के बाद फिर इन्होंने पंजाब यूनिवर्सिटी में भी पढ़ाई की और ग्रेजुएशन इन्होंने अपना वहीं से किया था। इसके बाद इनको यूनिवर्सिटी कॉलेज लंदन जाने का मौका मिला स्कॉलरशिप के थ्रू। इसके बाद ये यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज गए, जहाँ पर इन्होंने अपनी पीएचडी डिग्री अर्न की। वहाँ पर उनको पीएचडी डिग्री 1929 में। तो इस तरीके से 1929 में MULK RAJ ANAND ने PhD degree University of Cambridge London, London में कंप्लीट किया। नेक्स्ट जो इनकी आता है इंपॉर्टेंट चीज़, हिज बुक्स। तो उनकी बुक्स को मैंने सभी बुक्स को लगभग नोट डाउन यहाँ पर किया है, जो कि इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि एग्ज़ाम ये है जो लेक्चरर लेवल का एग्ज़ाम है, तो कुछ भी क्योंकि राइटर्स दिए हैं उनके वर्क तो दिया नहीं है, तो एटलीस्ट उनके हमें वर्क तो मालूम ही होने चाहिए कि कौन-कौन से उनके नोटेबल वर्क हैं और किस ईयर में वो पब्लिश हुए। तो इ-, इ-, उन चीज़ों को मैंने नोट डाउन किया है। तो सबसे पहले जो इनका मेजर वर्क आता है अनटचेबल 1935 में। 1935 में अनटचेबल आया और इसी नॉवेल ने उनको इस्टेब्लिश किया एक as a pillar of Indo Anglian literature. तो अब इसके बाद आता है अनटचेबल जो आता है 1935 में। फिर आता है कुली। कुली जो नॉवेल है ये आता है 1936 में। पहले सारे, अ, उनके जो नॉवेल्स हैं, वर्क हैं, उनको हम पढ़ रहे हैं। इसके बाद एक एक जो इम्पोर्टेंट नॉवेल हैं जिनसे क्वेश्चंस आ सकते हैं, नॉवेल के प्रोटागनिस्ट को लेकर के, उसकी थीम को लेकर के, उसके बैकग्राउंड को लेकर के, उसके सोर्स को लेकर के, कैरेक्टर्स को लेकर के, वो भी पढ़ेंगे। तो, अ, वीडियो को लास्ट तक जरूर वॉच करिएगा। और प्री के एग्ज़ाम की डेट आ चुकी है, 20 जून 2021 को इसका प्री का एग्ज़ाम है। बहुत ही कम समय बचा है, मात्र 5 महीने का समय है। तो अब आप अपने हिसाब से डिवाइड कर सकते हैं कि कितना टाइम मेरे पास किस राइटर को पढ़ने के लिए है। साथ में पढ़ना है जीएस भी, और मैं जीएस के भी कुछ कुछ नोट्स दे, देती रहती हूँ अपने इस चैनल पर। If you are watching my channel first time, don't forget to subscribe it as well as please press the bell icon also so that you can get notification of videos timely as I upload. तो अब आता है कुली। कुली 1936 में आया, एक साल के बाद ही। इसको लर्न ऐसे कर सकते हैं आप। अक्रॉस द ब्लैक वाटर 1939 में। तो 1939 में इनके दो नॉवेल आए, अक्रॉस द ब्लैक वाटर और द विलेज 1939 में। तो अब इसके बाद आता है सेवन समर्स, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना है। 1933 में आया था, थोड़ा सा क्रोनोलॉजिकली मैं अरेंज करने में थोड़ा सा फेल हो गई हूँ, नहीं अरेंज कर पाई, तो बाद में मैंने उसके लिए सो सॉरी, आप उसको अपनी सुविधा अनुसार पढ़ लीजिएगा। तो, अ, ये जो है तो द विलेज और अक्रॉस द ब्लैक वाटर 1939 में आए और सेवन समर्स 1933 में आया, two leaves and a bud 1937 में आया, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। The sword and the sickle 1942 में, लेटर, लेटर्स ऑन इंडिया 1942। तो दो दो करके आप लर्न करेंगे तो बहुत इजीली याद हो जाएंगे। The sword and the sickle 1942, letters on India 1942, the Indian theatre 1950, the private life of an Indian prince, prince 1953।
काम कला, Kamakala some notes 1958। Next है the road, road जो आया 1961 में, the road 1961 में आया। नेक्स्ट है the morning face, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो 1968 में। अ पेयर ऑफ मोस्टेचियोस 1966। नेक्स्ट है death of a hero epitaphs 1968, confession of a lover 1976, the big heart, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, the big heart 1980 में आया। Con-, conversation in Bloomsbury 1981, the old woman and the cow, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, the old woman and the cow 1960 में। सेवन लिटिल नोन बर्ड्स 1978 और the trilogy. The lost child and two lyrical stories, lost child जो है ये कहानी, अ, शॉर्ट स्टोरी पढ़ रखी होगी लगभग सभी ने, तो the lost child and two lyrical ये नाइन्थ क्लास के C B S E board का फर्स्ट लेसन, लेसन है, उसमें, अ, सप्लीमेंट्री बुक का the lost child and the two lyrical, uh, stories, तो ये 1995 में आया था। चाचा नेहरू 1988। अब नेक्स्ट है little plays of Mahatma Gandhi, तो little plays of Mahatma Gandhi 1990 में आया। एपोलॉजी फॉर हीरोइज्म 1946 और reflection on a white elephant 2002 में। और folk tales of Punjab 1980, classics MULK RAJ ANAND ये 2004 में आया। अब इसके बाद हम, अ, बात करेंगे इनके important work से लेकर के क्वेश्चंस को। तो जैसा कि हमने अभी स्टार्टिंग में ही देखा है कि इनका जो फर्स्ट नॉवेल है वो अनटचेबल है और पब्लिश हुआ था 1935 में। Untouchable depicts a day in the life of Bakha, जो कि प्रोटागनिस्ट है। तो अनटचेबल जो नॉवेल है इसका प्रोटागनिस्ट, इसका जो मेन कैरेक्टर है उस वो कौन है, तो भाखा है। और, अ, ये एक दिन की कहानी है, ये भी याद रखना है कि जो अनटचेबल में, अ, depicts a day in the life, फिर सिर्फ सिंगल डे की स्टोरी इसमें पूरे नॉवेल में चलती है। तो आगे आता है a young sweeper who is untouchable due to his work of cleaning latrines. तो इसकी जो स्टोरी क्या है, मेन थीम क्या है, वो ये है कि भाखा एक यंग स्वीपर है जो कि अनटचेबल है क्योंकि उसका काम क्या है, लैट्रिन साफ करने का, इसलिए उसको अनटचेबल अछूत कहा गया है। तो ये कहानी जो है अनटचेबल, ये हमारे, अ, प्री इंडिपेंडेंस टाइम के, स्वतंत्रता के पूर्व की कहानी है, जब समाज में बहुत ज़्यादा छुआछूत व्याप्त था और छोटी जो ये जाति के लोग थे इनको बहुत ज़्यादा ऑप्रेस्ड, मतलब जो ये, अ, समझा जाता था, बहुत ज़्यादा इनको परेशान किया जाता था, प्रताड़ित किया जाता था, इनको अछूत माना जाता था। तो उन्हीं के ये ही-, म-, जो MULK RAJ ANAND हैं, ये उनके हीरो हैं, ऑप्रेस्ड लोगों के जिनका शोषण होता है उनके हीरो हैं, उन्हीं को, अ, अपने नॉवेल में इन्होंने समाहित किया है। और एक कैरेक्टर है उसी प्रकार का भाखा, जो कि हम अनटचेबल नॉवल पढ़ते हैं तो हमारे अंदर भी सिंपैथी जाग, सिंपैथी आती है कि कितना ख-, उस समय का कैसा एटमॉस्फेयर था, कैसी सराउंडिंग थी कि इतना ज़्यादा इन लोगों को, अ, ऐसा ट्रीट किया जाता था, गलत बिहेवियर इन लोगों के साथ किया जाता था, अ, अनटचेबल माना जाता था, अछूत कहा जाता था। तो उसी समय के समाज को डिस्क्राइब किया, सोसाइटी को डिस्क्राइब किया है MULK RAJ ANAND ने। और MULK RAJ ANAND को इसीलिए चार्ल्स डिकेंस ऑफ इंडिया कहा जाता है कि चार्ल्स डिकेंस ऑफ इंडिया, क्योंकि उन्होंने उस समय के शोषित और दबे कुचले लोगों को अपने उस समय की जो सोशल इविल्स थी, जो सोशल प्रॉब्लम्स थी, उन चीज़ों को अपने नॉवल में समाहित किया, इसलिए उनको चार्ल्स डिकेंस ऑफ इंडिया कहा जाता है। नेक्स्ट है the novel is set in the fictional Indian town of Bulasha. तो ये नॉवेल की जो सेटिंग है वो फिक्शनल इंडियन टाउन बुलाशा की है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, याद रखना है कि अनटचेबल जो नॉवेल है इसका, इसका जो सेटिंग है फिक्शनल इंडियन टाउन बुलाशा की है। The introduction of the novel Untouchable, तो ये जो नॉवेल है अनटचेबल, इसका इंट्रोडक्शन किसने लिखा था? तो ई एम फॉर्स्टर ने इसका इंट्रोडक्शन लिखा था। अब उस इंट्रोडक्शन में ई एम फॉर्स्टर ने क्या लिखा था? तो E M Forster wrote avoiding rhetoric and circumlocution, it has gone straight to the heart of its subject and purified it. ये ऐसा इन्होंने ई एम फॉर्स्टर ने अपने इंट्रोडक्शन में लिखा था। सरकमलोकेशन मीन्स होता है वाक चातुर्य। तो अब इसके बाद बात आती है कि आखिर MULK RAJ ANAND को आ, सबसे ज़्यादा इंस्पिरेशन कब मिली कि ये उन्होंने अनटचेबल नॉवेल लिखा। तो the book was inspired by his aunt's experience when she had a meal with a Muslim woman and was treated as an outcast by her family. सबसे ज़्यादा तब मिली जब वो बहुत ज़्यादा हर्ट हुए उस समय जब उनकी खुद की चाची को आ, उन्होंने एक मुस्लिम वुमेन के साथ में खाना खा लिया था, जिसलिए उनको आउटकास्ट कर दिया गया था उनको बिरादरी से, क्योंकि एक क्षत्रिय फैमिली से थे तो मुस्लिम लेडी के साथ उन्होंने खाना खा लिया था इनकी चाची ने, तो उनको जाति से ही बाहर कर दिया गया था उनके परिवार वालों के द्वारा। इसी से इनको बहुत ज़्यादा प्रेरणा मिली। और ई एम फॉर्स्टर ने भी देखिए अपने इंट्रोडक्शन में लिखा है कि avoiding rhetoric and circumlocution it has gone straight to the heart. जो ये स्टोरी है बिल्कुल भी बिना किसी अलंकार के एकदम सिंपल सिंप्लिसिटी से प्रेजेंट की गई है और ये सीधे डायरेक्टली अपील करती है हार्ट एंड माइंड को। एंड और जो ये टॉपिक उठाया है एकदम क्लियर क्लियरली उस समय को रिफ्लेक्ट करता है। तो फ्रेंड्स ये थे 15 पॉइंट्स। आज आ, इस, इस वीडियो में इतना ही, और आगे इसका MULK RAJ ANAND का नेक्स्ट जो वीडियो सेकंड लेके आऊँगी उसमें आगे के works को लेकर के क्वेश्चंस होंगे। तो so thanks for watching and if you uh, find this video helpful so give the thumb of like and please share this video also and thanks for watching.